क्या आपको पता है? UP police भर्ती परीक्षा रद्द कर दी गई है। पेपर लीक होने से पूरे प्रदेश में छात्र प्रदर्शन कर रहे थे। शनिवार 24 फरवरी को यूपी सरकार ने परीक्षा कैंसिल कर और छह महीने में फिर से परीक्षा होगी, इसकी खबर सोशल मीडिया पर दी है। 17 और 18 फरवरी को यूपी के 75 जिलों में परीक्षा हुई थी। परीक्षा के दौरान 200 सॉल्वर और उनकी गैंग से जुड़े लोग पकड़े गए थे। छात्रों का आरोप था कि परीक्षा से एक दिन पहले ही पेपर व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुपों में सर्कुलेट हो रहा था। पेपर लीक को लेकर पुलिस भर्ती बोर्ड को 1500 शिकायतें मिली थीं। अब सरकार परीक्षा भर्ती बोर्ड से जुड़े किन अधिकारियों की जांच करेंगी, जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।